कच्चे sabudana और कच्ची मूंगफली से आज हम एक ऐसा स्नैक बनाएँगे जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। बहुत ही टेस्टी और झटपट बन जाता है तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें लेना है सबसे पहले आधा कप जितना कच्चा sabudana. sabudana आपको भिगाना नहीं पड़ेगा, सीधा आप ये नाश्ता तैयार कर सकते हैं। आधा कप sabudana डालने के बाद इसमें डाल देते हैं आधा कप जितनी मूंगफली। इन्हें हमें ग्राइंड करना है तो साथ में ही डाल देते हैं। आधा कप हमने कच्ची मूंगफली ली, इसी के साथ डाल देते हैं आधा कप ही चावल का आटा। चावल का आटा हम इसी टाइम पे साथ में डाल देंगे। मूंगफली में बहुत ऑयल होता है तो वो क्या करेगा, एब्जॉर्व करेगा और अच्छे से पिस जाएगा। तो इसमें हम डाल देते हैं एक लाल मिर्च सूखी वाली। इससे क्या होगा, इसमें तीखापन आएगा और टेस्ट भी आ जाएगा। इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल फाइन पाउडर आपको तैयार करना होगा। तो ये देखिए पाउडर हमारा रेडी हो चुका है। अब आपको इसमें फ्लेवरिंग के लिए डाल देना है जीरा। आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे इसमें और साथ ही में डाल देते हैं इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए Sesame seeds यानी सफ़ेद वाले तिल। आप चाहें तो इसमें अजवाइन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फिर आपको डाल देना है एक छोटा चम्मच जितना नमक। अब इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर देना है। फिर हम इसमें पानी डालेंगे और पानी डाल के इसका एक हम बैटर सा तैयार करेंगे। इसमें हम पानी डालेंगे ज़रूरत के हिसाब से। तो यहाँ पे मैंने आधा कप पानी डाला और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसे हमें थिक रखना है। कंसिस्टेंसी हमें थिक से भी ज़्यादा थिक रखनी है। तो मैं आपको अभी दिखाती हूँ इसकी कंसिस्टेंसी कैसी होने वाली है। अच्छे से मिक्स कर लिया हमें। आप ये देखिए बिल्कुल डो जैसा हो गया है ये, पर बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, सॉफ्ट रहना चाहिए। फिर हमें एक पाइपिंग बैग लेना है। आप पाइपिंग बैग में चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी नोज़ल लगा सकते हैं, जिससे आपके इस स्नैक की जो शेप है वो अच्छी आएगी। फिर आपको क्या करना है, इस पाइपिंग बैग में जितना भी हमारा ये डो है इसे भर देना है। एक साथ सारा नहीं भरा है मैंने, आधा ही भरा है ताकि हम इसे ईजिली यूज़ कर पाएँ। फिर इसे अच्छे से प्रेस करते हुए इस डो को आपको थोड़ा इकट्ठा सा कर देना है। फिर आपको एक चम्मच लेना है और पैन में तेल डालना है और इसकी एक शेप तैयार करनी है। आप अपनी पसंद की कोई भी शेप बना सकते हैं। मैं इसे चकली का शेप का बना रही हूँ, या DIWALI चल रही है तो हम बोल सकते हैं इसे हम चकरी के शेप का बना रहे हैं। जो चकरी होती है ना, वो शेप का बना रहे हैं। देखिए DIWALI के लिए ये बहुत ही परफेक्ट स्नैक है और आप इसे स्टोर करके एक महीने के लिए भी रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। आपने देखा बनाना तो इसे बहुत ही आसान था। अपने मनपसंद का कोई भी शेप दे सकते हैं। तो ये शेप देखिए दिखने में बहुत अच्छा लगता है। तो जैसे जैसे हमारी ये चकली फ्राई हो जाएंगी इन्हें हम निकाल देते हैं। बहुत ज़्यादा आपको डार्क नहीं करना है, बहुत ज़्यादा लाइट भी नहीं रखना है। ये देखिए मीडियम ब्राउन हो गई हैं, इन्हें हम निकाल देते हैं। और शेप देखिए इनकी कितनी अच्छी आई है, कुछ छोटी बनी है कुछ बड़ी बनी है। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। सिंपल आप चाहें तो इन्हें जैसे सोया स्टिक्स होती हैं वैसा शेप भी दे सकते हैं अगर आप ये शेप नहीं बना पा रहे हैं। आपको आज की झटपट और आसान रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगी। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।